आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ कर सकते हैं और Diameter of the Circle के अगर हम लोग एक Uniform Circular Motion को उसके Diameter के Along देखें उसका Diameter के Respect में देखें तो फिर Simple Harmonic Motion उससे कैसे Related होता है ठीक है तो देखें सबसे पहले हम लोग माल लेते हैं कि कोई भी एक Particle है वो simple harmonic motion perform कर रहा है जिसमें यह उसका main position है यह उसका positive extreme plus a और यह उसका negative extreme minus a है ठीक है जब भी गाइस जैसे कोई particle simple harmonic motion perform करता है तो simple harmonic motion का जो standard equation होता है वो होता है x equal to a sin omega t ठीक है हमने ऐसा मना हुआ है कि particle जो है वो main position से अपने motion को start करता है ठीक है a sin omega t यह displacement की equation है तो इसकी speed की equation क्या हो जाएगा है उसकी speed की equation हो जाएगी v equal to a omega ठीक है क्योंकि एक बार इसको differentiate करेंगे dx by dt तो हमें मिल जागा a omega cos omega t ठीक है यह हमें मिल जाएगा तो देखिए गई यहाँ पे हमें दो चीजे मिल गई है first time के साथ हमें displacement का relation मिल गया ठीक है first time के साथ displacement का relation मिल गया तो second time के साथ velocity का之 ninety हम चाही है तो इसकी acceleration भी लिख सकते हैं ठीक है तो acceleration भी लिख लेते हैं acceleration अगे है, एक्सलरेशन अगेन एक बार v को डिफ्रेंसियेट कर देंगे dv by dt ठीक है तो यहां से हमें एक्सलरेशन मिल जाएगा माइनस a omega square sin omega tt ठीक है हलांकि इसकी उतनी ज़रूरत नहीं है हम लोग सिर्फ displacement और अब बात करते हैं कि हमारे पास इक particle है चोр यह इसका center है और माल लेते हैं कि इसका जो radius है वो a के बराबर है और यह वही a है जो यहाँ पर amplitude होता ठीक है ऐसा हमने माल लिया अगर particle जो है वो circular motion perform कर रहा है तो उसकी कुछ angular speed भी होगी तो इसके angular speed को हम लोग माल लेते हैं और यहां से यह particle अपने motion को start करता है यहां से पार्टिकल में motion को start करता है angular speed omega से तो t time बाद कितना angle रोटेट होगा t time बाद माल लेते हैं कि particle जो था वो कुछ यहां पर आ गया ठीक है माल लेते हैं t time बाद particle अगर यहां पर आ गया और यह angle rotated जो है वो theta है तो theta की value हम लोग लिख सकते हैं गाई जहां से theta equal to क्या हो जाएगा theta equal to omega t हो जाएगा अगर मैं इसके diameter पे लेंहीं इसका diameter है यह इसका diameter को मैं थोड़ा सा northwest यह diameter है और इसके diameter पे इसके diameter पे मैं लेंहीं फाइंड करूं यह थीक है इसको अगर यह लेंथ जो होगी और यह X जो गा, यह बराबर होगा, ठीक है, यानि X equal to हो जाएगा, simply A sin theta, ठीक है, क्योंकि यह क्या होगा, यह इसका A radius है, और यह theta है, तो यह इसका जो perpendicular है, इस triangle में यह हो जाएगा, a sin theta और x के value इसी के बराबर होगी यानि a sin theta और क्योंकि theta के value जो omega t के बराबर है यानि x equal to हमें मिल जाएगा a sin omega t ठीक है guys x a sin omega t अब देखिए यहाँ पर पार्टिकल आ गया है तो फिर इसकी speed कितनी होगी इसकी तो speed होगी वो कुछ इस direction में होगी ऐसे पर पेंटिकलर direction में इसकी कुछ speed होगी ठीक है और speed कितनी होगी speed होती है guys radius into angular speed यानि यह speed v की value हो जाएगी v को नहीं इसकी speed लिख देते हैं इसकी speed हो जाएगी a omega ठीक है इसकी speed क्या हो जाएगी a omega अज़ा अगर यह इसकी speed हो गई यह अगर theta है तो ध्यान से दिखे guys अगर मैं यहाँ पर angle को ऐसे specify करूं तो अगर यह theta है तो यह भी theta और यह अगर theta ह्य तो यह 90 माइनस theta यह 90 इस y1000 यह angle यह अगर angle मैं यहाँ एंगर द्रॉड़ कहरूं तो यह भी theta होगा ठीक है यह भी theta होगा तो अगर यह omega है तो फिर यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा A omega cos theta ओके यह वह जाएगा यह omega cos theta इसका मतलब अगर इस omega cos theta लिख सकते हैं कि इस omega cos theta को अगर मैं V Prime कर दूँ ठीक है इसको अगर मैं V प्राइम कर दूँ V तो V Prime की value हमएं मिल रही है यह omega cos theta को लिख सकते हैं cos omega t ठीक है guys अब देखिए यहां पे भी जो relation मिला है x का distance का इसका distance का इस जो distance है direct distance ठीक है projection के बात कर रहा है guys हम लोग यहां पे जो center से distance है वो x equal to a sin omega t यहां पे भी मिला है और a sin omega t यहां पे shm में भी होता है speed जो है यहां भी a omega cos omega t मिली है horizontal direction में ठीक है horizontal direction में और यहां पे भी speed होती है वो a omega cos omega t ही होती है guys in the same way अगर हम जो value मिलेगी वो भी बिल्कुल सेम मिलेगी a prime और a prime के value हम यहां मिल जाएगा a minus a omega square sin omega t ठीक है guys यह हमें मिल जाएगा यहां पर भी same जो horizontal component था इसके displace यह जो जितना displace हुआ उसका horizontal यानि यह x या फिर इसका centripetal acceleration था center की तरफ उसका horizontal और actually यह horizontal भी नहीं है यह है जिस diameter के respect हम लोग देख रहे हैं उसके parallel ठेक है क्योंकि अगर हम लोग इस perpendicular जो यह vertical diameter अगर इसके respect में देखेंगे तो यह सारी चीज़े हम लोग देखेंगे उसके parallel जो है सारी चीज़े हम लोग इसके बिल्कुल SHM की तरह ही मिल रहे है ठीक है और इसको हम लोग क्या बोलते है प्रोजेक्शन ठीक है इस circular motion का इस diameter पी जो projection होता है वो बिल्कुल डिक्टो SHM यानि simple harmonic motion के जैसे ही होता है ठीक है यानि यहां पे ह लोगों को हमारे question का answer मिल चुका है simple harmonic motion can be defined as projection ठीक है यहां पे क्या हो जाएगा projection projection of uniform circular motion upon a diameter of the circle देखिए अब यहां पे इस चीज़ को अगर हम यहां पे match करते हैं तो इस circular motion में इस circular motion का speed इसकी acceleration और इसका जो displacement था उसका इस diameter पे projection जो है वो value हर जगह यहां हमें SHM के जैसे ही मिली है तो होप अपको यह concept समझ में आया होगा thank you